हेलो वियर्स कैसे हैं आप सब लोग उमीदे सब ठीक टाक होंगे और खेर खेरी चांगे तो आज हम लोग माइक्रो का एक टॉपिक पढ़ेंगे इंपॉर्टन टॉपिक है मोसली आ जाता है और सेकेंड यर के लिहाज से भी इंपॉर्टन है सबसे पहले तो हम टॉपिक भी चलते हैं बगाए टाइम वेस्ट के अचा जी तो टॉपिक का नाव है सेल मेडियेटिट इम्यूनिटी ठीक है अब इसका मतलब क्या है इम्यूनिटी प्रोवाइड बाइ सेल यानि कि जो सेल इम्यूनिटी प्रोवाइड करेगा ना उसको हम सेल मेडियेटिट इम्यूनिटी कहेंगे अचा इम्यूनिटी क्या होती है यानि कि प्रोटेक्शन ठीक है पर एक्जामपल जैसे कि कॉविट आया था हमें डिजीज ह तो हम लगवाते थी टीक है नो फिस उसको हम self-mediated immunity कहते होगा, ठीक हो गया, अब नेक्स रहते हैं defense पर, कि defense क्या होता है, defense का आपको मतलब बताई है protection, यानि किसी भी चीज से defense करना है या protect करना, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है protect body from pathogen by differentiate between specific pathogen, अच्छा देखें, अब हमारी body के लिहाँ से हमें किस चीज से protection चाहिए, और विस है, जैसे हमें disease होने से हमने बत्सना है ना, हमने healthy life गुजारने हैं, तो हमें disease कैसे होती है, pathogen से होती है, कोई bacteria virus infect कर देते हैं, जिसके वज़े से हमें disease होती है, जैसे कि अगर आप mosquito से हमें malaria हो जाता है, हमने पड़ा था, तो अब हम उसके against लड़ते हैं, ठीक है, defense create करते हैं, एक shield बीच में create करते हैं, जिससे हमें disease ना हो सके, और कैसे करेंगे, अपना immune system strong करके, तो ठीक है, तो हम body को protect करते हैं, pathogen से, differentiate करके, यानि कि हमारी body में अपने भी कुछ cells होते हैं, ठीक है, और हमारी body में अगर pathogen के कोई cells आ गए, अब हमें क्या बता कि कौन सा हमारा है, कौन सा pathogen के या कौन सा जो हमें disease causing है, और कौन सा हमारा अपनी body है, तो हमें यह नहीं पता होता, तो हमारे अंदर कुछ cells होते हैं, recognize करने के लिए, कि कौन से cells हमारे हैं, और कौन से cells बाहर से आए हैं, जो हमें disease cause कर सकते हैं, हम उनमें differentiate करते हैं, जब हमें पता चल जाता है, यह वाले हमारे cells हैं, और यह जो हैं, वो हमारे अगेंज हैं, हमारी body को खाम पहुंचाएंगे, ठीक है, तो फिर हम उनके अगेंज है, एक defense करिएट करते हैं, अपने cells को सिर्फ करते हैं, ठीक है, तो simple defense यह हैं, कि अपनी body को pathogen से बचाने को हम defense करते हैं, हैं, अब defense में दो तरह की होते हैं, अब types देखते हैं हम, so first one is cell-mediated immunity and the second one is humoral immunity, अच्छा, जो cell provide करते हैं, हमने बढ़ा cell-mediated immunity, और अब हमने defense की एक type को आज discuss करना है, cell-mediated immunity, यह सबसे पहले आप लोगों ने defense को define करना है, फिर उसके बाद उसकी types को आना है, ठीक है, next definition जैसे कि मैंने आपको बताया था, immunity provided by cell is term as cell-mediated immunity, वो immunity, वो defense, वो protection जो आपको एक cell provide करता है, उसको cell-mediated immunity कहते हैं, ठीक हो गया, अब हम देखते हैं, action of cell-mediated immunity, यहनि मैंने यह तो बता दिया कि cell-mediated immunity वो है, जिसमें cell हमें protection देगा, ठीक है, लेकिन cell कैसे देगा, main चीज, cell के अंदर भी तो कोई चीज होती है, जिसे हम कहते हैं, जी हमारी army जो है, तो हम कहते हमारी teacher, ठीक है, अब teacher हमें पढ़ाते हैं, अब उसमें से हम लोग ने specific teacher होगा ना, जो हमें chemistry पढ़ाते हैं, अब ये तो नहीं कहेंगे, जी स्कूल का पुरा staff हमें पढ़ाते हैं, नो, आपकी subjects कौन पढ़ाते हैं, वो एक specific teacher होगा, ठीक है, तो same as, हमें cell protection तो provide करते हैं, लेकिन उसमें से protection वाला जो है, role अदा कौन करता है, हमें protect करता कौन है major, वो होते है T cell, ठीक है, T lymphocytes, तो action of cell mediated immunity is controlled by T cell, T lymphocytes, these T cells combined to provide immunity, यानि के हमारे T cells होते हैं, वो आपस में combine करते हैं, एक cell में जो थे T cells present होते हैं, वो cells आपस में combine करते हैं, और हमें protection provide करते हैं, immunity provide करते हैं, ठीक हो गया, next अब देखते हैं कि presence of T cell, यानि T cell होते हैं कहां पर हैं, तो, ये present होते हैं bone marrow में हमारे, ठीक है, starting में ये bone marrow में present होते हैं, और फिर mature कहां पर होते हैं, जाके thymus में होते हैं, ठीक है, thymus में mature होने की वज़ज़े हमने इसका नाम T cells रखा है, T से thymus और T से T cells, ठीक है, इसका नाम क्यों है T cells, ये भी आप बता सकते हैं, क्योंकि ये mature कहां पर होते हैं T cells या के thymus में, इस वज़ज़े इसको T cells कहते हैं, लेकिन, ये starting में present कहां पर होते हैं, bone marrow में, ठीक है, अब types देखते हैं, अब आपको समझागी, start में मैंने आपको सबसे आपने बहले defense का बताना है, फिर types बतानी defense की, जिसमेंसे हमने एक को लेकर चलना है self-mediated immunity को, ठीक है, फिर उसकी definition बता दी, self-mediated immunity को, फिर उसका action बता दिया कि क्या कौन करता है आफिर action, तो वो है T-cells, ठीक है, T-cells दो, तीन तरह के होते हैं, वो आपस में combine होते हैं, mostly चार होते हैं, ठीक है, four types मिलती हैं आपस में, और एक, जो है, proper way में हमारी body को protect करती है, ठीक है, present कहां पर होता है, यह होता है, bone marrow में present होता है, mature जाके thymus में होता है, तो जैसे इसको हम क्या कहते है, T-cells, ठीक है, अब types देखते हैं, हम T-cells की, अच्छे जी, इनके ना नाम से ही पता चल रहा है, आपको पहला वाला T-helper cells, यह यह help करने में यूज़ होगा, तो third one क्या करेगा, suppressor का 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 करेगा, fourth one is team memory cells, memory है, कोई बात याद रखनी है, तो यह cells यूज़ होगा, यह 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 चारों मिलते हैं, اور protection का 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 क्ा का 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 होता है, for example, जैसे हमारे घर में कोई भी गैस्ट आते हैं, ठीक है, तो एक जिस है ठीक है जैसे हमारी बॉड़ी में पैथोजिन आएगा तो टी सेल जो टी हेलपर सेल है वो एक्टिव होता ठीक है वो एक्दम एक्टिव होगा हमारी बॉड़ी में जाएगा और सारे सेल्स को बॉड़ी के तमाम सेल्स को बता देगा कि जी हमारी बॉड़ी में पैथोजिन तो यह एक्टिव नहीं होते है की उपने फ़उंग कर रहे होते हैं और जिनका फंक्शन ओता है ने कि पैथोजन के तो पैथोजन गें रॉड़ने लन एक पैथोजन होगा तो यसे पैथोजन बॉड़ी में तो की하는데 में हैं इसे क्टी करें जी कि अब उठो जो जी अपना काम स्टार्ट करो ठीक है तो फिर एक्टिव हो जाता है और अपने फंक्शन जो है परफॉर्म करना स्टार्ट कर देता है अब हम रीडिंग भी कर लेते हैं इसकी इस सेल्स हेल्प अधर सेल्स तो स्टिमिलेट अमेनिटी ठीक है यह सेल्स क्य को पैथोजिन के बारे में कि पैथोजिन आ गया है ठीक है and make them able to active और उनको active कर देता है यह नहीं कि जैसे information देगा वह active हो जाएंगे ठीक है नीचे रोग में आप में लिखा हुए T helper cells जैसे पैथोजिन है helper cells में क्या किया inform about pathogen to body cells ठीक है अब T killer cells का अच्छे तो T killer cells को हम cytotoxic cells भी कहते हैं cytotoxic T cells ठीक है तो अब T cells तो unactive पड़े वे थे ठीक है क्या क्या कि जो T helper cells थे जैसे pathogen हमारी body में आया T helper cell ने आ कि जैसे सारी body के जो cells को message दे दिया इस तरह T killer cells को भी message दे दिया कि भी pathogen body में आ गया आगया आप active हो ठीक है तो भी T killer cell भी क्या आगया active हो गया और उसने क्या pathogen को kill कर दिया ठीक है यह basically pathogen को kill करने के लिए काम आता है ठीक है यह second step है first step था T helper cell का आप for example जैसे हम मैंने guest की example दी थी like आपका कोई एक भी person है T helper cell उसके कह देते हैं ठीक है गेस्ट आए उस T helper cell या उस आपके member ने जाके पुरी family को बिता दे जी कि guest आ गया है उसमें से जो सबसे बड़ा होगा ना उसको T killer cell कह देते हैं लेकिन T receiving cell कह देते हैं आप ठीक है व आप पर जो हमारी body में T killer cell है मुझा के फॉरण ही pathogen को kill कर देंगे ठीक है नीचे diagram बलके पहले पढ़ लेते हैं लिखा क्या होगा है T killer cells are cytotoxic T cells ठीक है इसको cytotoxic T cell भी कहते हैं when they receive signals from T helper cells they become active and then kill pathogen तो क्या कहते हैं कि जब ये receive करते हैं signal T helper cell से तो ये क्या करते हैं active हो ज अब ही मैंने बिताया है छोटी छोटी चोटी बात बताई जाती है उसको अपने ही तरीके से एक diagram बना ले उसको explain कर दें ग्राफिकली explain कर दें ताकि examiner पर अच्छा impression पढ़े ठीक है अब next cell पे चलते हैं ये क्या करेंगे सप्रेस कर देंगे immunity के action को यहनी कि जो टी किलर के लिए को को किल करता जारा था झाल था that जब já एक पिलर को सब्रेका करेगा थीगा कि वह किल्फे करें ठीक हैं देखें हम लोग diagram से देखते हैं सबसे पहले घु active होकर pathogen को kill कर देगा जैसे ही pathogen kill होगा तो T suppressor cell जो है वो active हो जाएगा automatically ठीक है यह हमारी body का system है तो जैसे T suppressor cell जो है वो active होगा वो message भेज़ जाएगा किसकी तरफ T killer cell की तरफ के भई अब रुक जाओ यानि जिस लिए जिस वज़ा से तुम active होए थे वो चीज़ हो चुकी अब तुम्हारा function खतम होगे तो अपने cells की multiplication करना बंद कर दो अच्छा question है कि multiplication होती क्यों है अब देखे एक अगर cell को कौन की जी body के सारे pathogen को मारो ठीक है वो नहीं कर सकता अब हमारी body में कितने जादा जो है ATP की ज़रुएथ है तो यह सब ATP की जो formation होती वो गोई एक cell नहीं कर सकता उसके लिए बहुत जादा cells की ज़रुएथ है तो same as अब पैतोजिन कितना जादा strong होगा उसके लिए कितने cells चाहिए हमें ठीक है हमें नहीं पता ठीक है तो इस वज़े से क्या होता है कि जो एक जो T-killer cell है वो अपनी copies बना दीता है काफी जादा यहनि कि एक हमारे पस पैतोजिन है उसको 100 जो है T-killer cell ऐसे attack करेंगे वो automatically मर जाएगा ठीक है मतलब किसी भी चीज़ के function को stop कर देना ठीक है तो T-suppressor cell इसलिए active होगा कि T-killer cell को कहें कि भाई अब stop हो जाओ multiplication जो है अपनी बन कर दो ठीक है समझागे अब हम last जो है T-cell के पे जाते है ठीक है T-cell की four type कौन से थी T-memory cell ठीक है चला जाएगा ठीक है अब वो क्यों जाएगा हमारी बोड़ी में वो सर्वे करेगा हमारी बोड़ी का 10 साल तक ठीक है या तो पूरी जिंदगी या तो 10 साल तक वो हमारी बोड़ी में वो जो T-killer cell T-memory cell में convert हुआ था वो 10 साल या पूरी जिंदगी हमारी बोड़ी में सर्वे करता रहेगा कि यह जो पैथोजिन मैंने मारा था क्या यह पैथोजिन दुबारा तो नहीं आ गया ठीक है इस वज़ा से ठीक है वो जैसे ही पैथोजिन आएगा ओन दी स्पोर्ट जो है टी मैमरी सेल जो है वो मैसेज दे देंगे या टी मैमरी सेल जो टी किलर सेल में कनवर्ट होके उसको किल कर देंगे ठीक है इन्ही मैमरी के नाम से पता चल रहा है कि यह एक मैमरी के तोर पे अपने जहन में बिठा ही रखेगा कि यह पैथजिन मैंने मारा था अब इसकी बॉड़ी में जैसे आएगा यौंधी स्पॉर्ट उसको किल कर देगा ठीक है अब आपको क्लेर हो गया मतब चार टाइप सी पहला जो था उसने जैसे पैथजिन हमारी बॉड़ी में आए उसने मेसिज दे दिया कि इसको टी किलर से एक्टिव हुआ उसने उसको किल कर दिया जैसे वो किल हुआ तो टी सप्रेसर सेल जो है वो एक्टिव हो गया उसने वो गया टी किलर सेल के पास के भी अब तुम अपनी एक्टिविटी स्टॉप कर दो पैथजिन मर गया ठीक है रिलाक्स फिर क्या होगा कि जो टी किलर सेल हैं वो इतने स्ट्रॉंग है कि वो इसको एक दफ़ा अल्रडी किल कर चुके है तो वो इसको किल कर देंगे ठीक हो गया अब नेक्स चलते हैं अच्छा ही ग्राफिकली भी बताया है कि टी किलर सेल क्या हो गया करन्वर्ट हो जेता है टी मैमरी सेल में और फिर नेक्स एरो होके उसको किल कर देगा मेरा खहला कि आपको समझागी होगी बहुत इजी सा टॉपिक है ठीक है आगे हम चलते हैं सेल्स की टाइप पर कितनी टाइप के सेल होते हैं दो तरहा के सेल्स होते हैं एक सेल्स होते हैं और एक नॉन सेल्स होते हैं अब सेल्स का आपको पता है चल जो cell हमारी body में आता है, ठीक है, वो कोई भी pathogen हो सकते है, कोई भी cell हो सकता है, ठीक है, वो हमारी body में आते हैं, तो उसको क्या कहेंगे, non-self cells, आगी समझ, लेकिन question तो यहाँ पर arise यह होता है, कि हमें कैसे पता चलेगा, कि self cell कौन सा, और non-self cells कौन सा, यह नहीं कि हमारी body में बहुत ज़्यादा cells है, अब हमें क्या पता कि हमारा कौन सा cell है और बाहर का कौन सा cell है, ठीक है, तो cell cells को recognize करने के लिए, कुछ markers present होते हैं, ठीक है, marker surface पे present होते हैं, जो कि immune system को help करते हैं, कि वो recognize कर सकें, अपने personal cells को और बाहर से आने वाली cells को, ठीक है, तो देखे, क्या लिखाए, self cells contain markers on their surface, जो हमारे self cells होते हैं, उनके ओपर एक marker होता है, ठीक है, अब marker भी 2-3 तरह क्यों होते हैं, अब हम वो भी पढ़ेंगे, लेकिन, cell cell पे markers present होते हैं, जिसकी वज़े से जो हमारा immune system, जब cells को recognize करना शुरू करते हैं, अब उसके सामने 10 cells पढ़ेंगें, ठीक है, immune system के सामने, अब उत देखेगा कि किसके ओपर marker present है, अब जिस पे marker present है, वो गएगा बई, जाओ तुम लोग जिस पे नहीं present, तो वो क्या करेगा, फोरण T killer cell को करेगा, जी कि इनको kill कर दो, यह हमारे cells नहीं है, बाहर से आए मैं, ठीक है, अब समझागी, अब आज हम यहीं तक करेंगे, कल हम markers देखेंगे, कौन-कौन से होते हैं, हम इसका diagrammatic view सारा देखेंगे, और graphical ही देखेंगे इसको, काफी लंदी है, लेकिन बहुत असान है, एक दो दफाब पढ़ेंगे, आपको finger tips पे होगा topic, अच्छे जो चीज के लिए निए मुझे से पूछ लेजेगा, कमेंट सेक्षिन में, बाकी अगर कोई further topic का आप लोगों ने समझना है, तो भी कमेंट सेक्षिन में बिता देजेगा, दौा में याद रखेंगा, चैनल को like, subscribe and share, लाज़नी खीजेगा, जजजा के लाख है,